युद्ध करोगे तो जीतोगे और युद्ध करोगे ही नहीं तो जीतने का सवाल ही नहीं उठता है। Congress जो जिंदा है वो बलबूते पे, हमारे वर्कर्स के बलबूते पे ही जिंदा है। वो योग्यता थी इसलिए मेरे को लोगों ने चुन के दिया। देश की जनता चाहती है कि देश में भाजपा की सरकार आ जाए।
Congress के एक और कद्दावार और वफादार नेता और उनका परिवार अब Congress से अलग हो चुका है। हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री ashok chavan जी की। चव्हाण साहब, अ, दो दिन पहले आप Congress की बैठक में थे, लेकिन 24 घंटे में हमने देखा कि आपने Congress छोड़ दी और BJP ज्वाइन की, क्या वजह रही?
देखिए, ये सवाल मुझसे बार-बार लोगों ने पूछा है और मुझे लगता है कि इसमें एक ही जवाब है जिसमें कंसिस्टेंट मेरी भूमिका है कि, अ, पूरे देश भर में मूड ऑफ द नेशन अगर आप देखोगे तो लोग, देश की जनता चाहती है कि देश में भाजपा की सरकार आ जाए, मोदी जी के नेतृत्व में देश चले। ये जनरल आम आदमी की आज भूमिका है। रहा सवाल जिस पार्टी में मैं रहा, उस पार्टी में मैंने हमेशा पार्टी को काम, पार्टी का काम किया, प्रामाणिकता से किया, ईमानदारी से किया। Congress को मेहनत करके खड़ी करने की प्रयास हमारा हमेशा रहा। और दुख होता है कि मौजूदा हालात जो है वो एक चुनौती ध्यान में रखते हुए जितनी तैयारी हमको, अ, करने की आवश्यकता है उस तैयारी की कोई संभावना दिखाई नहीं देती है। युद्ध में एक तो युद्ध करोगे तो जीतोगे और युद्ध करोगे ही नहीं तो जीतने का सवाल ही नहीं उठता है। तो सवाल आज जो दिखाई दे रहा है कि महाराष्ट्र के मौजूदा स्टेट लीडरशिप के भरोसे Congress की रिवाइवल, देखो Congress का, Congress का भविष्य और लोगों का भविष्य, Congress के जो लीडर्स हैं उनका भविष्य, ये दो एक दूसरे से को रिलेटेड है। अगर Congress का भविष्य अच्छा होता है तो लोगों का, नेताओं का भी भविष्य उससे जुड़ा हुआ है जो Congress पार्टी को खड़े करने में मजबूती से, अ, काम कर सकते हैं। जब स्टेट की लीडर और पार्टी ऐसी खड़ी नहीं होती है कि पार्टी में मेहनत करके पार्टी को खड़ा करना ये एक बहुत बड़ा चुनौती है और करने के लिए बहुत ताकत लगती है। और ख़ास करके जब आप विपक्ष में होते हो तो ज़्यादा ताकत से लड़ना पड़ता है, क्योंकि साधन सामग्री लोगों को तैयार करना ये बड़ा मुश्किल काम है। आज गुजरात में 27 साल से Congress नहीं है, वह नीचे वर्कर नहीं बचा है गुजरात में, ये वास्तव है, जो भी कारण है। महाराष्ट्र में धीरे-धीरे उसी, अ, हम लोग, अ, लेवल पे जा रहे हैं। कई ज़िले महाराष्ट्र में ऐसे हैं कि जहां Congress को टिकट लेने के लिए आदमी नहीं है, इसके ऊपर ध्यान देने को किसी को फुर्सत ही नहीं है। तो मेरा ये कहना है कि स्टेट की लीडरशिप को एक इंट्रोस्पेक्शन कर कर, कोई फैसले कर कर, अगर Congress के जो बलबूते पे Congress के जो वर्कर्स हैं उनको हम उत्साहित करके, प्रोत्साहित करके अगर हम काम करते हैं, वो काम करेंगे। क्योंकि Congress जो जिंदा है वो बलबूते पे, हमारे वर्कर्स के बलबूते पे ही जिंदा है। तो वो जिंदा, अगर नीचे का आदमी जिंदा नहीं रहेगा तो Congress कैसे अब सर्वाइव हो जाएगी। ये दुर्भाग्य है कि ये कहीं पर भी नज़र नहीं आ रहा है। बोलने के बावजूद कोई सुधार नहीं है, बातें की जाती है, अमल कुछ नहीं होता है। जब अमल नहीं होगा तो फिर टाइम है कहाँ अभी? तो सवाल ऐसा है कि ऐसे सूरत में बेटर है हम किसी को क्रिटिसाइज करने से बेटर कि अपना ही रास्ता कुछ अलग चुन ले, उनको जो मर्जी करना है तो ज़रूर करे, और बाकी तो ठीक है, all the best to them.
आप अकेले नेता नहीं हैं। हम पिछले अगर कुछ वर्षों की बात करें, अगर हम हाल ही की बात करें तो महाराष्ट्र में आपके पहले मिलिंद देवरा, बाबा सिद्दीकी छोड़ चुके हैं। आप पहले मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री नहीं है जिन्होंने कांग्रेस, एस एम कृष्णा ने, ने छोड़ा है, उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह इन्होंने छोड़ा है। तो इन्होंने भी कहीं ना कहीं सिस्टम और लीडरशिप के इर्द गिर्द का जो सिस्टम है और कांग्रेस में सुधार नहीं हो रहा है, ठहराव आ गया, इस तरह की बातें कही है। आप तो इतने वफादार हैं, आपके पिताजी भी मुख्यमंत्री थे, आप दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो क्या आपने इन बातों को कभी कांग्रेस हाईकमान तक नहीं पहुंचाया, चाहे सोनिया जी हो या राहुल जी हो, प्रियंका जी हो?
देखिए, कांग्रेस की मीटिंग्स में निश्चित तौर पर अपनी भूमिका हमने रखी कि स्टेट की मौजूदा स्थिति क्या है, ये तो रखा। इंडिविजुअल मैंने कभी किसी की शिकायत करना मेरे नेचर में नहीं है, क्योंकि अपने आप को बहुत नीचा दिखाने वाला मामला है, और मैंने अपने आप को कभी नीचा दिखाकर या किसी के बारे में कुछ कह के आ, मेरा ये आदत नहीं रही है, कोई भी कारण हो।
हम्म। हम्म।
आज नहीं, जब मिनिस्टर सीएम साहब जब भी, हालांकि मेरे के ऊपर पार्टी कलीग से भी कई बार मेरे पे अटैक हुआ है, और मैंने वो सहन करके मेरा अपना काम सीधा किया, वरना मैं छोड़ता दस साल पहले छोड़ता था मैं।
हम्म। हम्म।
इतनी तकलीफों के बावजूद मैंने पार्टी में ईमानदारी से काम किया है और रिजल्ट्स दिए हैं।
हम्म। हम्म।
अगर आप रिजल्ट्स की बात करो तो पूछो महाराष्ट्र के हमारे जो सहकारी, पूछो कि मैंने रिजल्ट्स और उनके रिजल्ट्स आप कंपेयर करो, कहाँ अच्छा रहा कहाँ नहीं क्यों रहा, तो ताकत से हमने काम किया है।
हम्म।
सवाल ऐसा है कि मौजूदा स्थिति में जब चैलेंज, चुनौती इतनी बड़ी है और अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है और कुछ भी नहीं करोगे तो जीतोगे कैसे हम?
हम्म। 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 हम्म।
ये समस्या तमाम कांग्रेस के हमारे जनप्रतिनिधियों की है, एमएलएस की है, जो खुद अपने आप को इनसिक्योर महसूस करते हैं और आने वाले समय में अगर हम जीत नहीं पाए या फिर गवर्नमेंट बनती नहीं है, माइनॉरिटी में रहते हैं, तो अपना फ्यूचर क्या अगले पाँच साल का, ये चिंता सबको लगी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि ऐसी स्थिति में फिर क्या करें, मुझे बताइए।
ये तो आप
आलोचना करने से बेटर है अपना अपना काम हम करें।
आप मिले थे क्या? आपको मिल, आपसे छोड़ने से पहले भी आपकी बातचीत हुई थी क्या, चाहे सोनिया जी से हो या फिर राहुल जी से हो?
नहीं, नहीं, मैंने पार्टी छोड़ने का बात मैंने नहीं कही किसी से, पर मैंने स्थिति, मैंने स्थिति के ऊपर हमेशा हर बार आ, मेरी केंद्रीय नेतृत्व को अवगत मैंने आ, किया है।
हम्म। नहीं, इन सब मुद्दों को लेकर, स्थिति को लेकर।
पर ठीक है, अब जो भी है, आ, क्योंकि केंद्रीय नेतृत्व के भी आ, ताकत के बाहर महाराष्ट्र की स्थिति जा रही है, सही बातें दिल्ली तक शायद नहीं पहुंचती होंगी और इसीलिए शायद कुछ नहीं हो रहा है।
नहीं, आपके तो जाहिर संबंध थे, आप राहुल जी से भी बात कर सकते थे, खड़गे जी से बात कर सकते, तो ऐसी कोई बातचीत आप करते थे क्या? क्योंकि कई लोगों की ऐसी शिकायतें भी थी कि वो समय नहीं मिल रहा है या फिर उनके लोग मिलने नहीं देते।
नहीं नहीं, मेरी ऐसी कोई शिकायत नहीं है, मेरे केंद्रीय नेतृत्व से कोई शिकायत नहीं है।
हाँ जी।
मेरे को रिस्पेक्ट था, आ, मुलाकात होती थी, ऐसी बात नहीं है, पर स्टेट की जो हालत है उसके बारे में चिंतित हम ज़रूर थे।
हम्म। हम्म। जी, लेकिन आ, जैसे कि आप छोड़कर गए तो अलग-अलग नेताओं के स्टेटमेंट है। जयराम रमेश कह रहे हैं कि आपको योग्यता से ज़्यादा दिया, चेन्नीथला आए थे वो कह रहे थे कि आप मैदान छोड़कर भाग गए, आप डर गए क्योंकि जांच एजेंसी का डर था, जो वाइट पेपर है उसमें आदर्श का नाम निकला था। ऐसे कई सारे अटैक आपको किए हैं कि आप डर गए, आप जांच एजेंसी के डर से BJP में गए, दबाव था आपके ऊपर।
देखिए, योग्यता से ज़्यादा मिला ये कहने से ये पूछताछ कीजिए, वो योग्यता थी इसलिए मेरे को लोगों ने चुन के दिया।
हम्म,
मैं कभी भी चुन कर आया हूँ, कोई नॉमिनेटेड पोजीशन भी शायद ये पहली बार होगा कि राज्यसभा में मैं जा रहा हूँ।
हम्म,
आज तक महाराष्ट्र की राजनीति में मैं हमेशा इलेक्शन चुनाव लड़ के जीत के आया हूँ, एक आध दो बार हार भी गया, पर ज़्यादातर मैं लोगों से, लोगों के थ्रू चुन कर आया हूँ। तो योग्यता से किसकी योग्यता क्या है ये लोग तय करते हैं, हम अपने आपस में तय नहीं करना चाहिए। तो मुझे लगता है कि और दूसरी बात ये है, अगर मेरे को पार्टी से लॉयल्टी से छोड़ना ही था मेरे को पार्टी को, तो बहुत पहले छोड़ सकता था मैं।
हम्म, हम्म,
तो सवाल है उसकी भी कोई चीज़ हो सकती है ना कि उसमें भी भाई लॉयल्टी है, काम किया है उस आदमी ने, और मेरे, मेरे इस पे दोष, मैं तो एक छोटा आदमी हूँ, मेरे रहने से और जाने से क्या फ़र्क पड़ता है।
हम्म। आदर्श का हवाला देते हैं वो लोग।
तो ठीक है ना भाई, आज, आज आदर्श की बात कब से चौदह साल से वही कर रहे ना, तो हर चीज़ हर चार चार पाँच साल को वही चीज़ निकालते हैं, उसका क्या है कि what is the issue on that.
हम्म, हम्म, हम्म,
सवाल ऐसा है कि आप मेरे, मैं एक छोटा सा पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, मैं पार्टी में रहा क्या या नहीं रहा क्या, मेरी योग्यता से ज़्यादा मिला है तो ठीक है भाई, और जिसकी योग्यता उसको दीजिए, मुझे कोई शिकायत नहीं, और दिया भी आपने बहुत से बार मुझे ना।
हम्म, हम्म,
तो सवाल ये है, मेरी योग्यता की बात कहने से बेटर है ये जो मैं कह रहा हूँ उसमें सच्चाई क्या है ये तो देखिए।
हम्म,
ये मेरा आपसे इतना ही कहना है। आप बड़े हैं, आप देश के नेता हैं, तो ये इसमें सच्चाई क्या है इसको देखिए।
हम्म। देखिए, BJP ने आपको पार्टी ज्वाइन किया और आपको राज्यसभा के लिए भेजा। BJP के लोग कह रहे हैं, आप, आप भी कह रहे कि आपके लिए सम्मान की बात है, बड़ी जिम्मेदारी आपको सौंपी है, विश्वास रखा है। आपके पुराने सहयोगी पृथ्वीराज चौहान कहते थे कि आपको यहाँ पे डीसीएम बनना था लेकिन बात नहीं बनी और फिर आपको डिमोशन करके भेजा। नाना पटोले कह रहे कि जो सम्मान Congress में था वो यहाँ नहीं मिलेगा।
नहीं, ऐसा है, मैं मान सम्मान आप, आप अगर किसी को देते हो तो मान सम्मान अपने आप मिल जाता है। देखो ये चीज़ ऐसी है, मान सम्मान सेल्फ अगर रिस्पेक्ट दूसरे को दोगे तो दूसरा आपको रिस्पेक्ट ज़रूर देगा, और दूसरा का डिसरिस्पेक्ट करोगे तो आपको भी आलोचना वो करेगा। नाना ने ये बेसिक चीज़ें लाइफ में कभी समझे नहीं होगी, शायद उसका यही आकलन होगा कि वो किसी को कैसे भी ट्रीट करे और लोग उनको सम्मान करे, ऐसा नहीं होता।
हम्म, हम्म,
It's not one way traffic, it's two way issue. एक दूसरे का सम्मान करो तो सम्मान बढ़ता है।
हम्म,
तो ठीक है, मेरा तजुर्बा क्या रहेगा और मेरी फ्यूचर मेरे साथ है आज, मैं उनको बेस्ट ऑफ लक कहूँगा कि भाई ठीक है, आप जहाँ हैं अच्छा करो, आपको सम्मान मिले, ज़्यादा मिले जो मिलता है वो। आपकी योग्यता हो नहीं हो मैं नहीं कहूँगा इसके ऊपर।
आप
मेरी, मेरा सम्मान या मेरा इज्जत या जो भी है आज मेरे तकदीर से जुड़ी हुई है, होगा तो होगा।
आप कह रहे कि आप विकास की बात और विकास के मोदी जी के एजेंडे को ध्यान में रखते हुए सकारात्मक राजनीति करते हुए आपने ये फैसला लिया है, फ्यूचर से भी जुड़ा हुआ है आपका फैसला है। लेकिन वो कह रहे कि किसान जो है वो आंदोलन कर रहे हैं और आपको जो है वो ये विकास नहीं दिखाई देता कि जो सरकार किसान के खिलाफ है उनको उनकी बात नहीं सुन रही है सब।
सवाल ये है, नाना एक ज़माने में पैडी के प्राइस के ऊपर Congress की सरकार थी, मैं मुख्यमंत्री था, नागपुर के अधिवेशन में धान को पैसा मिलना चाहिए, ऐसे धान का बड़ा ये लेकर Congress का एमएलए हाउस में लेकर आया और हाउस छोड़ के पार्टी से BJP ज्वाइन कर दिया। ये पूछिए आप नाना को, मैं चीफ मिनिस्टर था और धान की पूरी वो झाड़ लेकर वो पैडी के बांध कर ऐसे हाउस में लेकर आए और धान के ऊपर उन्होंने आवाज़ उठाकर उस दिन उन्होंने पार्टी छोड़ी और BJP ज्वाइन कर दी उन्होंने।
हम्म। हम्म।
नाना ये भूलना नहीं चाहिए। ठीक है, अच्छी बात, उनका वो शायद भूल गया होंगे मेमोरीज आदमी की। अभी वो वापस बात करते हैं BJP आलोचना, जिस पार्टी में वो थे उसकी आलोचना वो आज कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से लोग आज दोनों कंपेयर करते हैं ना, उसमें आपने क्या बोला, आज क्या बोल रहे हो। ये कंसिस्ट किसानों का मामला इंपॉर्टेंट है, किसानों की समस्याओं पे हल होना चाहिए, किसानों की आत्महत्या कम होनी चाहिए, किसानों के कानून के बारे में सोच समझ के फैसला होना चाहिए। इसमें गलती कुछ नहीं है, हर सरकार के सामने इशू आता है। जैसे मराठा का आरक्षण का इशू हर सरकार के सामने मैंने फेस किया है, अब अब प्रेसिडेंट मौजूदा सरकार यहाँ की फेस कर रही है।
हम्म। हम्म।
तो इश्यूज है जो इश्यूज को, हर इश्यू को पॉलिटिसाइज नहीं करते हुए, ग्राउंड रियलिटी को ध्यान में रखते हुए, धोरणात्मक पॉलिसी मैटर्स पे फैसला करके we have to see that the farmers of the country get the proper remuneration of their for the crops और उनकी हालत अच्छी रहे, पर कैपिटा इनकम बढ़े और लोगों को राहत मिले।
हम्म।
ये कोई भी सरकार को करना ही पड़ता है। तो आज जो भी हो रहा है मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री उसमें ध्यान दे रहे हैं, हल निकलेगा इसमें।
चौहान साहब, आप इंडिया अलायंस में अलग अलग लोग जो है वो सीट शेयरिंग को लेकर परेशान है। वहाँ ममता बनर्जी ने अकेले ऐलान कर दिया है, केजरीवाल ने अकेले ऐलान कर दिया है, नीतीश कुमार छोड़कर चले गए, बात नहीं बन रही है। Congress के ऊपर वो ब्लेम कर रहे कि वो बिजी है या इसको अहमियत नहीं दे रहे। महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ एमवीए में आप भी थे, मतलब उस मीटिंग के हिस्से, डिसीजन हो नहीं पा रहे और इसके कारण परेशानी है। आपको क्या लगता है कि एमवीए का फ्यूचर, इंडिया अलायंस का फ्यूचर, वो कितना टक्कर दे पाएगा इन एनडीए को, मोदी सरकार को?
तो मैंने कहा जहाँ तक सवाल है एमवीएम में Congress का रोल, तो बाकी पार्टी के बारे में मेरे कुछ बोलना नहीं है, उतना अपना इशू है वो। जहाँ तक सवाल Congress के रोल का है, Congress का वहाँ पर कुछ तैयारी मैंने देखी है, वो जितनी अपेक्षित है उतना नहीं हो रहा है, ऐसा मेरा स्पष्ट कहना है।
हम्म।
सवाल इंडिया का, इंडिया अलायंस में आपने खुद देख रहे हैं कि रोज सिचुएशन डिटोरेट होते जा रही है, तो लोगों को एक सामने चिंता है कि भाई आपने गठबंधन तो किया पर टिक नहीं पा रहा, तो टिक नहीं पा रहा तो फिर आप फिर लड़ाई किस बेसिस पे लड़ोगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोगों के सामने आज विकल्प यही है कि फिर से भाजपा कम से कम एक नेतृत्व है, सक्षम है, देश भर में तैयारी अच्छी है, तो people have got choice.
हम्म। आपको लगता है कि जिस तरह से मोदी जी नारा दे रहा है कि आपकी बार 400 पार, एक हाथ में विकास की बातें कर रहे हैं, दूसरे हाथ में राम मंदिर से लेकर जो भी विषय है वो आगे बढ़ रहे हैं, जिसे एक लहर है, आपका क्या प्रेडिक्शन है महाराष्ट्र को लेकर, देश को लेकर?
मैं इतनी जल्दी कुछ कहना नहीं चाहूँगा।
हम्म।
ओवरऑल मेरी इम्प्रेशन है कि भाजपा की जो तैयारी चल रही है पिछले आ, साल डेढ़ साल से भी ज़्यादा, वो तैयारी ग्राउंड पे दिखाई दे रही है, फैक्ट है, मैंने हर जगह देखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वर्कर्स काम कर रहे हैं, प्रोग्राम दिया जा रहा है, घर चलो अभियान जोर से चल रहा है, बूथ मैनेजमेंट जोर से चल रहा है, प्रचार सभाएं हो रही है। जनरली मेरा इंप्रेशन है कि भाजपा की ग्राउंड वर्क मैनेजमेंट बढ़िया चल रहा है और प्रचार के भी मोदी जी के नाम पर वर्कर्स भी एंथ्यूज्ड हैं और मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा रिजल्ट उनके फेवर में जाने की पूरी संभावना है।
हम्म। हम्म। आपको राज्यसभा के लिए भेजा है, आप आपके दो दो मराठवाड़ा की बात की तो दो दो लोगों को आप और गोपीचंद जी को है, तीसरा भी सीट लोकसभा में आप लोग दावा करके जीत जाएंगे। किस तरह से देखते हैं जो विश्वास BJP ने रखा है आपके ऊपर और कैसे इसको लेके जाएंगे आगे न्याय देंगे?
नहीं, मैं तो समझ बहुत बड़ी जिम्मेदारी मुझ पर है, सीधा राज्यसभा पे लेकर जाते तुरंत, ये मैं नहीं समझता हूँ कि बहुत छोटा काम, बहुत बड़ा फैसला है। एक विश्वास उन्होंने मुझ पर व्यक्त किया है जिसकी वजह से ये जिम्मेदारी मुझ पर सौंपी गई है और मेरा भी जिम्मेदारी बनती है कि मैं भी महाराष्ट्र में अच्छे रिजल्ट्स दूँ, यही उम्मीद शायद मेरे से है।
हम्म। हम्म। एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा चौहान साहब कि हमेशा विपक्ष जो है आरोप करता है BJP पर या आपके एनडीए पर कि ये सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। आज जिस तरह से फैसला दिया स्पीकर ने एनसीपी को लेकर, तो उन्होंने कहा कि मेरिट के आधार पर मैंने दिया संख्या बल किसके साथ ही उन्होंने एनसीपी अजित पवार को जो है ओरिजिनल गुट घोषित किया है, किसी को डिस्क्वालीफाई नहीं किया है। तो उनका कहना कि ये ऊपर से स्क्रिप्ट आती है और ये प्रेशर में है, सब कुछ तय है, लोकतंत्र की हत्या की जा रही, इस तरह के आरोप है।
देखिए, मैं पार्टी में अभी नया नया आके भी जुमला चौबीस घंटे हुए हैं, तो मैं वो पार्टी में क्या चल रहा है मैं आज इमीडिएटली सर्टिफाई नहीं कर सकता हूँ।
नहीं, महाराष्ट्र की बात है। हाँ, उनके डिसीजन को लेकर जो आरोप लोग लगाते हैं।
अब ठीक है, एक ज़माने में हम भी वही कहते थे, आज पार्टी में आने के बाद में तुरंत इस पॉलिटिकल क्रिटिसिज्म अलग बात है, सच्चाई क्या है ये इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
मैं आज आके भी चौबीस घंटे नहीं हुए तो मैं उसमें बयान करना उचित नहीं समझूंगा।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो, तो ये ashok chavan जो कह रहे हैं कि उन्होंने जो निर्णय लिया है वो देश हित के लिया है, पार्टी के आ, आ, उनके और उनके महाराष्ट्र के लोगों के हित के लिए लिया है, देश की भलाई के लिए लिया है। और आ, इस तरह के जो है मन में विचार और भी Congress नेताओं के हो सकते हैं, लेकिन उन, उन्होंने कहा कि जो भी टिक्का टिप्पणी हो रही है उसका वो जवाब नहीं देंगे। कैमरामैन रवि और विजेंद्र के साथ सचिन चौधरी, IndiaTV, Mumbai.